कि Haro दौस्तों नमश्कार अदाफ स्रीकर्ब बहुत बहुत स्वागता है आपका अपने यूटीब चैनल पर दोस्तों आज हम आपको दिखा रहे हैं ये संत्रे का प्धा जो यह कट 되어 हमापको पूरा देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ताकि आने वाड़ी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राफ्ट व सब्सक्राइब करें दोस्तो हमारे दातों के लिए हमारे पेट के लिए और हमारे स्रीर के लिए बहुत ही जुरूरी है बहुत ही अवश्यक है दोस्तों ऐसी ऐसी बाते बताऊंगा मैं आपको जो आपने नहीं सुनी होगी इतने जबर्दस पर मुलें बताऊंगा कि आप जो है सोचने पर हैरान हो जाएंगे कि इस तरीके से भी इसका प्रयोक किया जा सकता ह है दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊं यदि आपके सालिकला और जाया है और आपका चेहरा का झाला है तो उसके लिए जु इसका बहुत ही जबर्दस नुश्का बताने जा रहा हूँ आप जरूर इसको फोलो करें इसके लिए आप जो है आज संत्रे के छिलके लीजिए संत्रे के छिलके लीजिए उनको जो है छाओं में सुखाईए चाम में सुखाने के बाद ये थोड़ी बहुत ऐसी जगह सिखाईए जहां पर उनको सीधी धूप ना लगे सीधी धूप ना लगे ऐसी जगह पर सुखाईए और उनको सुखाकर पीस लेक्षे से पीस करके आपने क्या करना है आप उनको जो है जो मुलतानी मिट्टी होती है उनमें मिक्स कर लें और थोड़ा साइद मिक्स करें और थोड़ा सा गुलाब जल आप अपने चेहरे पर लगा लें और चेहरे पर लगाने के बाद आपने जो है उसको सूखने देना है सूखने द का 15 दिन का गैप होना जुरूरी है आप देखेंगे आपके चेहरे पर जो है कमाल का गुलो आ जाएगा आपका चेहरा जो है कमाल खिल जाएगा इतना ताकतवर इतना बड़िया फोर्मूला है दोस्तों यह बहुत ही जबर्दस्त काम करता है आप इसका प्रयोक करें और आप देखेंगे कि आपको जो है अश्चरिय जनक फायदा मिलेगा और दोस्तों आप संत्रे के खाएंगे तो आपके पेट में भी घून में भी सारे जगा जो है आपके बावसीर की समस्या नहीं होगी क्योंकि आपके पेट को सॉफ करेगा आप क्यांतडियों को सॉफ करेगा दोस्तों एक छिलके इसके छिलके को जो है आपके मुव में खून आता है आपके मुव से जो है आपके मसूड़े कमजोर हो चुके हैं आपके मसूड़े बार बार फूलते हैं तो जो है किसी भी प्रकार की समस्या के लिए दोस्तों बहुत जवर्दस्त काम करेगा एक दम आपका जब मसूड़े फूलने बंद हो जाएंगे आपके जो बिल्कुल आप ठीक हो जाओगे इतना जवर्दस्त काम करता है संत्रा और आप जो है इसको इसके पत्तों का भी प्रयोग कर सकते हैं लेकिन आप इसके छिलके का प्रयोग करेंगे वह ज्यादा ताकतवर है इतना और आप इसको कच्चा खाएं सुबह सुबह इसका एक गिलास कच्चे संत्रे का निकाल कर जूस पी लें तो आपके बवसीर की समस्या कभी नहीं होगी आपकी जो अत्रिय करता है कि छिलके को सिर्व में भी लगा सकते हैं पाउडर बना करके और वह भी बहुत जबर्दस्त काम करता है जादिया आपके सिर्व में भी कोई से दोस्तों आप जो हमारे वीडियो को शेयर कर दें दोस्तों के पास और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ब्लेज औ और वीडियो देखने के लिए मैं आप सब का दन्यवाद करता हूं जाएंगे